तो now let's move to next note, note 5। इसमें हमने लिख लिया से कॉन्वेक्स पॉलीगन्स, ठीक है। कॉन्वेक्स का मतलब क्या है, कोई भी एंगल, इंटरनल एंगल कोई भी, ये ठीक है, मान लिया ये A B C D E F, इस तरह से कुछ भी लिखा हुआ है, ठीक है। कोई भी इंटरनल एंगल 180 से ज़्यादा नहीं है, ठीक है, 180 से ज़्यादा नहीं है। अब तुम ये सोचोगे 180 से ज़्यादा हो कैसे सकता है, तो बिल्कुल हो सकता है, ये ठीक है। ये कॉन्वेक्स नहीं है, ए बी सी डी, ये तो कॉन्केव हो गया, तो इन सब की तो हम बात ही नहीं कर रहे, ये ठीक है। आप छोड़ दो जो भी आगे के रिजल्ट बोल रहे हैं, मतलब जो भी तुम नॉर्मल पॉलीगन जानते हो, तुम तो यही जानते होगे मोस्ट प्रॉब्ली, यही पढ़े होंगे अब तक, इन्हीं की बात चली। तो उसमें तो पहला तो सम ऑफ इंटरनल एंगल्स, ये ठीक है, is equals to n minus two into pi, where n is number of vertices बोल दो या साइड्स बोल दो, एक ही बात है, ठीक है। तो जैसे इंटरनल एंगल को जोड़ा तो इसने क्या बोला, कितने सम आएगा उन एंगल्स के सम कितना आएगा, n minus two into pi. मतलब क्या है, जैसे ट्राइंगल के लिए देख लो, ट्राइंगल में कितने वर्टिसेस होते हैं, 3, तो एन की जगह 3 रखा तो 3 माइनस 2 कितना हो गया, 1, तो 1 इंटू पाई मतलब पाई, तो ये तो हमें आता है। ट्राइंगल के अंदर इंटरनल एंगल का सम कितना होता है, पाई होता है, 180 डिग्री होता है, इस फॉर्मूले से वो आ जाएगा। अगर क्वाड्रिलेटरल है तो उसमें 4 साइड्स होगा या फिर 4 वर्टिसेस होगा, तो एन की जगह 4 रख दिया, एन की जगह 4 रख दिया तो यही कितना हो जाएगा, 2 पाई, ये ठीक है। अगर पेंटागन है जिसमें 5 साइड होगा, ठीक है, अगर पेंटागन है तो उसमें 5 साइड होगा, उसमें एन की जगह 5 रख दिया तो 5 माइनस 2 कितना हो गया, 3, तो उसके इंटरनल एंगल का सम कितना हो गया, 3 पाई एंड सो ऑन, ये ठीक है। अगर हेक्सागन है, जैसे इसमें ये हेक्सागन है, इसके अगर ये सारे इंटरनल एंगल को जोड़ा, हेक्सागन का मतलब कितना साइड हो गया, 6, या फिर कितना वर्टिसेस हो गया, 6, तो इनके अगर सारे एंगलों को जोड़ा तो कितना आना चाहिए, यहाँ 6 रख दिया, 6 माइनस 2 कितना हो गया, 4, 4 पाई होना चाहिए। 4 पाई मतलब पाई तो 180 डिग्री होता है, तो 720 डिग्री होना चाहिए उनका सम, ठीक है, ये याद रखोगे।
चलो एक नया शीट ले लेते हैं, ये ठीक है। मान लिया रेगुलर पॉलीगन, ये ठीक है, of side of sides n, ये ठीक है। मान लिया एन साइडेड एक रेगुलर पॉलीगन दे रखा है, तो रेगुलर पॉलीगन का मतलब क्या है, ये तो मैं ऐसे ही बना रहा हूँ, सब साइड का लेंथ बराबर होगा, ठीक है। अब एन का मतलब तो पता नहीं कितना होगा, तो हमने तो ऐसे इतना ही बना के छोड़ दिया, A one, A two, A three, A four, A five and so on. जो लास्ट वाला यहाँ पे वापस घूम के क्या आ जाएगा, ए एन, ये ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले तो नंबर ऑफ साइड्स कितना है, एन, वो तो लिखी, लिखा ही दिया यहाँ पे, ये ठीक है। नंबर दो, नंबर ऑफ वर्टिसेस, वो भी एन, जितना साइड होगा उतना ही वर्टिसेस होगा, ये ठीक है। ये भी इसमें भी कुछ समझाने लायक नहीं है। थर्ड, ये ठीक है, ऑल इंटरनल, ये ठीक है, एंगल्स, ये एंगल लिखा हुआ है, ये ठीक है, all internal angles will be equal, ठीक है। मतलब अगर ये थीटा है तो ये थीटा है, रेगुलर का मतलब ये होता है, ठीक है, ये भी थीटा है, ऐसे ये भी थीटा है, सब इंटरनल एंगल बराबर होंगे, साइड भी बराबर होंगे, ये ठीक है। फोर्थ, ऑल साइड्स, ये ठीक है, विल बी इक्वल। फिर fifth part, sum of, regular का मतलब क्या है वापस, रेगुलर का मतलब ये कि सारे इंटरनल एंगल बराबर है, सब साइड का लेंथ भी बराबर है, ये ठीक है। Sum of internal angles is equal to, sum of internal angle तो हमेशा वही फॉर्मूला होता है जो पहले लिखाया था हमने, n minus two into pi, उसके लिए रेगुलर होना हो ये फॉर्मूला हमेशा वैलिड है। ट्रायंगल में तो ऐसा होता है ना, वो इक्विलेटरल होगा तो भी इंटरनल एंगल का सम 180 आएगा, इक्विलेटरल नहीं होगा तो भी इंटरनल एंगल का सम 180 आएगा, सम तो 180 आएगा। तो वैसे ही चाहे रेगुलर हो ना हो, ये ठीक है। ये तो जो इंटरनल एंगल मतलब कोई अगर हमने ऐसे ही बना लिया जिसमें साइड लेंथ अलग अलग आ रहा है, ये ठीक है, तो भी इसके इंटरनल एंगल का सम जो है ना वो साइड पे ही डिपेंड करेगा कितनी साइड से। रेगुलर होगा तो, तो भी वही फॉर्मूला लगेगा।
बस रेगुलर होगा तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, रेगुलर होगा तो ये सारे एंगल बराबर हो जाएंगे। तो theta plus theta plus theta ऐसे करके टोटल कितने एंगल बनेंगे, ये इंटरनल एंगल कितने बनेंगे ऐसे करके एन, ये भी थीटा होगा, तो एन थीटा का सम ये हो गया। तो एक इंटरनल एंगल कितना हो जाएगा, ये ठीक है। मान लिया हमने बोला कि चार बराबर चार बराबर बराबर क्वांटिटी है, इन चारों का सम ये है, तो एक क्वांटिटी किसके बराबर है, इसको चार से डिवाइड कर दिया। तो अगर हम एन साइड्स बोल रहे हैं और सारी साइड्स बराबर हैं, सॉरी अगर हम एन इंटरनल एंगल बोल रहे हैं और सारे इंटरनल एंगल बराबर हैं, सबका सम ये लिखा हुआ है n minus two into pi, तो एक एंगल कितना होगा, ये ठीक है, वही लिख लिया six. Internal angle is equal to n minus two into pi, ये तो सबका सम हो गया, इसी को हमने एन से डिवाइड कर दिया। अच्छा ये समझ में आना चाहिए, ये एन माइनस टू है, ये भी एन है, और ये एन नहीं है, ये पाई है, ये पाई है ऐसे, ठीक है। तो जैसे रेगुलर हेक्सागन हो गया, रेगुलर हेक्सागन मतलब जिसमें ऐसे करके छह साइड आ जाए, ये ठीक है, ये सारी साइड्स बराबर हैं और ये सारे एंगल भी बराबर हैं। तो हेक्सागन का मतलब क्या है, सिक्स हो गया। तो अगर एन की जगह मैंने सिक्स रखा तो ये कितना हो जाएगा फोर, ये कितना हो जाएगा सिक्स। तो इसके लिए ये एंगल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर पाई बाई सिक्स या फिर टू पाई बाई थ्री या फिर वन ट्वेंटी डिग्री। तो रेगुलर हेक्सागन के लिए each internal angle will be one twenty degree. तो ये सब one twenty degree, one twenty degree, one twenty degree ऐसे आएगा, ठीक है। जनरल केस के लिए ये फॉर्मूला हो गया n minus two upon n, sorry n minus two upon n whole multiplied with pi. तो ये जो हमने थीटा थीटा लिखे हैं ये बेसिकली थीटा इसके बराबर है, theta is equal to n minus two upon n into pi, ठीक है। ये तो हमने ऐसी साइड में एग्जांपल लिया, ये इसका इससे कोई मतलब नहीं, फॉर एग्जांपल, ठीक है। समझ में आ गया होगा ये तो।